हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Educational में। उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती में आप लोगों के तमाम प्रश्न हैं, जिनमें से मैं थोड़े थोड़े प्रश्नों को लेकर वीडियो बना रहा हूं ताकि आपके प्रश्न भी प्रश्नों के उत्तर आप तक पहुंच जाएं और आपके प्रश्न ज़्यादा उजागर ना हों। तो उसी प्रकार में ये तीन प्रमुख प्रश्नों को लेकर आया हूँ, जिसमें मैक्सिमम लोग इन्हीं तीन प्रश्नों के इर्द गिर्द घूम रहे हैं। और देखिए, सबसे ज़्यादा प्रश्न जो पूछा जा रहा है, देखिए कई लोग होते हैं ना कि अब मुद्दा तो कुछ है नहीं बचा, मेन है नियुक्ति पत्र मुद्दा बचा हुआ है या सुप्रीम कोर्ट का मुद्दा चल रहा है, ठीक है ना, ये दो प्रमुख मुद्दे हैं। अब इन दो मुद्दों के बीच में कुछ नए नए मुद्दे आ गए हैं। एक तो ओवरलैपिंग का मुद्दा आ गया है पहला, दूसरा मुद्दा आ गया है Btc 2015 बैच का, और तीसरा मुद्दा तो ये चल ही रहा है दो दिन से एकदम से, मतलब बिना सिर पैर के टहल रहा है और लोगों की मानसिकता को प्रताड़ित कर रहा है। देखिए, सबसे पहले मैं पहला प्रश्न लूँगा, Btc 2015 बैच क्या बाहर होगा? पता नहीं कहाँ से ये न्यूज़ आ गई है कि Btc बैच 2015 पर प्रश्न चिन्ह है। भैया कौन लगाएगा प्रश्न चिन्ह? है किसी के पास दम 2015 बैच को बाहर कर देगा? जाओ कर दो। जो लोग 2015 बैच का संघर्ष नहीं देखे हैं वही प्रश्न चिन्ह उठा रहे हैं। जो लोग ये नहीं जानते कि 2015 बैच के संगठन की वजह से आज यहाँ पर उनहत्तर हज़ार भर्ती में आप लोग मजबूती से खड़े हैं, वही लोग उठा रहे हैं प्रश्न चिन्ह। जो लोग ये नहीं जानते कि भर्ती प्रक्रिया का जियो जारी करने से पहले 2015 बैच के लोगों ने एकजुटता पीएनपी पे मतलब रात दिन एक कर दिया था कि इस भर्ती प्रक्रिया में हमको शामिल करना है और जियो जारी होने से पहले हमारा रिजल्ट जारी होना चाहिए, वो भी थर्ड सेमेस्टर का रिजल्ट निकलवाना, फोर्थ सेमेस्टर की परीक्षा तिथि घोषित करना और फोर्थ सेमेस्टर का रिजल्ट निकलवाना बहुत बड़ी बात हो जाती है यहाँ पर। और यहाँ तक ये भी हुआ था कि जिन लोगों के बैक कुछ लोगों के आ गए थे, है ना, तो वहाँ थर्ड सेमेस्टर में उन लोगों के भी बैक पेपर्स कुछ लोगों को कराए गए थे। मतलब जो नहीं जानते ना तो अनर्गल बातें ना किया करो भैया, मैं पहले बता दे रहा हूँ। लोगों को परेशान करने के लिए, पैसा इकट्ठा करने के लिए, चंदा चोरी करने के लिए ये काम ना किया करो। जो लोग सही तरीके से बिना मानसिक प्रताड़ित होते हुए अपनी नियुक्ति प्राप्त कर रहे हैं तो उनका करने दो। बीच में किसी के रोड़ा बनोगे तो जीवन में तुम्हारे रोड़ा आएगा, किसी और के लिए गड्ढा खोदोगे तो उसी गड्ढे में मुंह के बगल गिरोगे, मुंह देखने लायक नहीं बचेगा। गलत काम करोगे तो गलत उसका परिणाम होगा। बेवजह की प्रश्न उठाए जा रहे हैं, बेवजह के लोगों को परेशान किया जा रहा है। सीधी और स्पष्ट बात बोलूँगा, जिसको बुरा लग रहा है वही ये बात वायरल कर रहा है और इसमें बुरा लगने वाली बात नहीं है भैया। 2015 बैच यथावत है और रहेगा। अभी तक बीएड को बाहर करने की बात की जा रही थी, अब बीएड हो नहीं पाया, अब यहाँ पर ये बात कर रहे हैं कि 2015, अरे यहाँ पे ठेका ले रखे हो क्या सबको, किसी को बाहर करते रहोगे तुम्हारे कहने से बाहर हो जाएगा, हो जाएगा तो जाओ कर लेना, सीधी बात है। और आप सभी को यही होना चाहिए कि दूसरे की कई कई बात पर आप मानसिक प्रताड़ित होने लगते हैं। आपको खुद पर विश्वास नहीं है, आपके संगठन पर विश्वास नहीं है, आपने यहाँ पर पीएनपी पर इतना हल्ला बोला, उस पर विश्वास नहीं है क्या? प्रश्न आप सभी पूछ रहे हैं। खुद सोचिए ना कि आपने कितना दिन रात एक किया, बारिश में रात रात सबने इकट्ठा किया यहाँ पर भीगते हुए, तो कैसे कोई ये कह सकता है। दूसरी बात, बहरहाल मेरे और एकदम स्पष्ट बात सुन लीजिए, बहुत बड़ा वीडियो नहीं बनना है मुझे। Btc 2015 बैच इस भर्ती में है और वो रहेगा, जिसको जो करना हो कर ले। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, ओवरलैपिंग का क्या मुद्दा है, इस पर जानकारी देनी है हमको, है ना। तो ओवरलैपिंग है क्या, सबसे इंपॉर्टेंट बात ओवरलैपिंग वो है, देखिए कुछ लोग को पता ही नहीं, कुछ लोग लाइव सेशंस भी चलाने लग रहे हैं, बड़े-बड़े चैनल्स वाले हैं। यूआर कैटेगरी को जनरल कैटेगरी कह के संबोधित करना थोड़ा सा गलत बात है, ठीक है ना। 34,500 जो सीटें हैं यो वो यूआर कैटेगरी में यानी अनरिजर्व्ड हैं। अनरिजर्व कैटेगरी में आरक्षण का जो प्रावधान है वो ये है कि रिजर्व कैटेगरी के वो कैंडिडेट जो आरक्षण का तो लाभ ले रहे हैं इसलिए रिजर्व कैटेगरी में, ठीक है, तो वो अपनी सीटों पर तो हैं, ठीक है, लेकिन वो उनके अंदर काबिलियत है, उनकी योग्यता है, वो यूआर कैटेगरी के तय मानक को पार कर रहे हैं, तो वो आएंगे और इस सीट पर यथावत बैठेंगे। यही अभी तक क्रियाकलाप होता आया है। भविष्य का क्या है, क्या होगा, अनर्गल बातें हैं वो, ठीक है। जो बात है, वो जो नियम है वो आपके समक्ष मैंने रख दिया है। अब जो दुनियादारी करे, जो अलग-अलग टीका टिप्पणी करे, उसकी अलग बात है। ओवरलैपिंग आपने पूछा कि क्या है, मैंने बता दिया है। अब आपको कुछ और जानकारी लेनी हो तो कमेंट कर दीजिएगा, ठीक है। दूसरी एक और प्रश्न है, चालीस हज़ार वाला क्या है मुद्दा। देखिए, एक लाख छियालीस हज़ार लोगों का रिजल्ट आया है, आपके समक्ष है। इनमें से देखिए दो तरीके के प्रश्न हैं यहाँ पर, क्या यही एक लाख छियालीस हज़ार में है या अलग से हैं? ये दोनों क्लेरिफाई, पहली बात तो ये चालीस हज़ार वाला मुद्दा न्यूज़ चैनल के थ्रू निकला था, फिर उन्होंने कुछ घंटों बाद उसको क्लेरिफाई कर दिया, ये कुछ नहीं है, ठीक है ना। फिर इसके बाद अब दूसरा मुद्दा क्या आ जाता है यहाँ पर कि शिक्षा मंत्री से जब ये बात पूछी गई तो उन्होंने एकदम स्पष्ट किया है कि भैया संशोधन का जो भी क्रियाकलाप होगा, अब वो संशोधन दूसरा है, ये संशोधन दूसरा है। चालीस हज़ार जो हैं वो सीरीज़ वाले हैं, सीरीज़ इनवैलिड वाले हैं। अब सीरीज़ इनवैलिड कैसे है या ओ एम आर में त्रुटियां कैसे हैं, क्योंकि इन्होंने सॉल्वर बैठाए थे, सीधी बात बोल रहा हूँ, सॉल्वर बैठाए थे, अच्छा खासा पेपर आउट हुआ है, जो भी क्रियाकलाप है हम सभी जानते हैं, उस पर ज़्यादा बोलने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो गलती करोगे फिर सोचो कि बाद में संशोधन का मौका मिल जाए और संशोधन करके हम अपना सारा सही सही कर लें, तो भैया ये नहीं होगा ना। जिन्होंने अपनी आंखें फोड़ फोड़ कर ठंडी में एकदम से मतलब कि अपने देह का त्याग करते हुए इतनी मेहनत की है, तो उनके आगे आप अपनी दिमाग लगा के पहुंच जाओगे।
गलत रास्ते से ना पहुंचो भाई, मेहनत करके पहुंचो। मेहनत नहीं कर पा रहे हो तो जाके कुछ और मेहनत का काम करो, शिक्षा विभाग में आने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है ना। मैं ऐसे लोगों को देख रहा हूँ फेसबुक पे या सोशल नेटवर्किंग साइट पे इतना नरक मचाए हुए हैं ये लोग, कुछ भी अनर्गल बात कर रहे हैं और लोग मानसिक प्रताड़ित हो जा रहे हैं। मैंने कितनी बार बोला है कि आप लोग अपने व्यक्तित्व का निर्धारण करिए, एक शिक्षक होने वाले हैं, ऐसे कोई आपके व्यक्तित्व का निर्धारण कर देगा, कोई भी कुछ बोल देगा आप उसको बात मान लोगे। शिक्षक बनने वाले हैं और आप अपने नज़रिए को बनाइए, अपना व्यक्तित्व का निर्धारण करिए। तो यहाँ पे कुछ लोगों को बुरा लगेगा, कमेंट करेंगे कि आप ज्ञान ज़्यादा मत दीजिए, हमको ज्ञान है। ज्ञान है तो जाओ ज्ञान देते रहो भाई, है ना। ज्ञान होता तो यहाँ पर सुनते नहीं है आप लोग, या ऐसा कमेंट ही नहीं करते कि ये क्या हो जाएगा। क्यों परेशान होते हो भाई? इन लोग का काम ही यही है, चंदा चोरी करना, दूसरों के लिए गड्ढा खोदना, खुद का नहीं होना तो दूसरों का भी नहीं होने देना। ये मानसिकता वाले लोग हैं, आपको परेशान करेंगे ही करेंगे। और आज नहीं, जीवन पर्यंत में ऐसे लोग रहते हैं समाज में, और ये लोग रहेंगे। तो खुद को बली बनाइए, मानसिक मजबूती बनाइए। और जो भी आपके व्यक्तिगत प्रश्नों कमेंट कर दीजिएगा, मैं उसका जवाब देने की पूरी कोशिश करूँगा। बने रहिए Rai Educational के साथ। Best of luck, thank you so much.